जय हिंद मेरे प्यारे विद्यार्थियों, Upkar Classes RBL में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप स्वस्थ एवं मस्त होंगे और अपनी तैयारी को बेहतर कर रहे होंगे। पर डे अपना लक्ष्य निर्धारित कर रहे होंगे और उसको पूरा करने की कोशिश कर रहे होंगे। तो दोस्तों, हम लोग RPF Constable के प्रीवियस ईयर के पाँच सेट कर चुके हैं। जो भी हमारे साथी नहीं देखे हैं वो जा कर के प्लेलिस्ट में आराम से देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं, अपना और अपने माता-पिता का सपना पूरा कर सकते हैं। क्योंकि बिना मेहनत के कुछ नहीं होगा, आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी। तो देखेंगे दोस्तों, आज हमारा लोगों का छठवां प्रैक्टिस सेट है और छठवें प्रैक्टिस सेट को हम लोग देखेंगे। जीएस के महत्वपूर्ण पचास क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर में आए हैं उनको हम लोग करेंगे। तो देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं। और एक चीज़ और है, आप लोग वीडियो को अंतिम तक देखना, स्किप मत करना, जिससे कि चीज़ों को आपको समझ में आएगा। क्वेश्चन बहुत अच्छे लेवल के बीच में दिए हुए हैं, उन सभी को आप अच्छे से पढ़ेंगे और आपको जानकारी हो जाएगी किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं और हम आगे जो रिवीजन करेंगे या पढ़ते हैं वो सही डायरेक्शन में पढ़ रहे हैं या नहीं पढ़ रहे हैं। तो आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, पहला क्वेश्चन दिया है, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ट्राई का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो आप बताएंगे ट्राई का मुख्यालय कहाँ स्थित है, तो आपका आंसर आ जाना चाहिए नई दिल्ली। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन है, जिस धन को भूमि, भवन, मशीन और अन्य उपकरण जैसी परिसंपत्तियों को खरीदने के लिए खर्च किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो बताएंगे उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं निवेश। क्या कहते हैं? निवेश। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, निम्न में से क्या भारत के संविधान की प्रस्तावना का भाग नहीं है? तो क्या संविधान की प्रस्तावना का भाग नहीं है? तो बताएंगे राष्ट्रीय ध्वज प्रस्तावना का भाग नहीं है। ठीक है, अगला अगला देखेंगे, फार्मूला फर्स्ट में चालकों को महत्वपूर्ण संदेश देने के लिए विभिन्न रंगों के ध्वजों का प्रयोग किया जाता है। सफ़ेद ध्वज किसे इंगित करती है? सफ़ेद ध्वज किसे इंगित करती है? तो बताएंगे क्या हो जाएगा इसका, सफ़ेद किसे इंगित करती है? तो आपका आंसर हो जाएगा ट्रैक पर धीमी गति से चलने वाले वाहन को चेतावनी। क्या हो जाएगा? ट्रैक पर धीमी गति से चलने वाले वाहन की चेतावनी। चलिए अगला देखेंगे, चौथा है, जबलपुर शहर किस नदी के किनारे स्थित है? जबलपुर जो है आपका किस नदी के किनारे है? तो बताएंगे नर्मदा। नर्मदा जो है आपका नर्मदा है, जबलपुर नर्मदा नदी के किनारे स्थित है। अगला क्वेश्चन है हमारा छः नंबर, कह रहा महिला और बाल विकास मंत्रालय में वर्तमान में मंत्रिमंडल सदस्य कैबिनेट मंत्री कौन है? तो पुराना है ये, तब के हिसाब से हम देखेंगे तो छठवें का आंसर क्या हो जाएगा? श्री में श्रीमती मेनका संजय गांधी उतनी समय थे। अब वर्तमान में अपने हिसाब से देखना कौन है ये, क्योंकि अट्ठारह के हिसाब से है। अगला देखेंगे, भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? कौन थे या कौन है वर्तमान बता रहा है, तो मुस्लिम कौन थे आप बताएंगे। ऑप्शन दिया हुआ इसमें श्री मोहम्मद इकबाल, बी ऑप्शन दिया है doctor A P J Abdul Kalam, doctor Zakir Hussain, doctor Manmohan Singh. तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? डॉक्टर जाकिर हुसैन। कौन आ जाएगा? डॉक्टर जाकिर हुसैन। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, राष्ट्रीय कैडेट के संस्थापक कौन हैं? राष्ट्रीय कैडेट के संस्थापक कौन हैं? तो राष्ट्रीय कैडेट के संस्थापक हृदय नाथ कुंजरू है। हृदयनाथ कुंजरू कौन है? हृदयनाथ कुंजरू। अगला दिया हुआ है, कौन सा देश प्राकृतिक रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक है? सबसे बड़ा प्राकृतिक रबड़ का उत्पादक पूछ रहा कौन सा देश है? तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? थाईलैंड जो है विश्व में प्राकृतिक रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक है। ठीक है, कौन है? थाईलैंड। इसके बाद कौन हो जाएगा? इंडोनेशिया और मलेशिया है। ठीक है, अगला अगला क्वेश्चन है, माइकल जॉर्डन किस खेल से संबंध हैं? माइकल जॉर्डन किस खेल से संबंधित जो हैं, तो आपको बताना है, ये हो जाएगा बास्केटबॉल। किससे? बास्केटबॉल। चलिएगा अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। दिया है आगस्टा मास्टर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? आगस्टा मास्टर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो आपका आंसर हो जाएगा किससे संबंधित है ये? गोल्फ से। किससे? गोल्फ से। अगला है, भारत में निम्न में से कौन सी भाषा किसी भी राज्य की राजभाषा नहीं है? किसी भी राज्य की राजभाषा नहीं है, खासी आपका आंसर हो जाएगा, खासी नहीं है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है तेरह नंबर, अरुणाचल प्रदेश का राजधानी शहर कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश सभी को मालूम होगा इसका, तो क्या हो जाएगा? ईटानगर, ईटानगर। अगला है, ई शासन में ई टू ई से क्या तात्पर्य है? तो इसका आंसर हो जाएगा government to employee, B option सही हो जाएगा, गवर्नमेंट टू एम्प्लाई। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, बौद्ध धर्म का प्रतीक धर्म चक्र प्रवर्तन क्या दर्शाता है? धर्म चक्र प्रवर्तन क्या दर्शाता है? ये दर्शाता है प्रथम उपदेश। क्या दर्शाता है? प्रथम उपदेश दर्शाता है। अगला है हमारा लोगों का सोलह नंबर क्वेश्चन। सोलह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है देखेंगे। सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है फास्फोरस के लिए प्रतीक क्या होता है? फास्फोरस के लिए प्रतीक क्या होता है? पी होता है। क्या होता है? पी। चलिएगा अगला देखेंगे हम लोग, यहाँ कह रहा है भारत के प्रथम भारत के प्रधानमंत्री को शपथ कौन दिलाता है? तो भारत के प्रधानमंत्री को शपथ कौन दिलाता है? बताएंगे राष्ट्रपति दिलाता है। कौन दिलाता है? राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है, घनत्व की एसआई इकाई क्या है? घनत्व की एसआई इकाई क्या होती है घनत्व की? तो आपका आंसर क्या सही हो जाएगा? अट्ठारह का बी ऑप्शन, के जी एम इनवर्स थ्री। ठीक है, ये इनवर्स क्यों लग जाता है? क्योंकि वन अपान में चीज़ें होती है, जब हर से अंश में जाती है तो इन्वर्स हो जाता है। ठीक है, अगला देखेंगे। अगला कह रहा है पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? तो पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था बताएंगे पंद्रह सौ छप्पन, डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है पीपीएफ का पूर्ण रूप क्या होता है? फुल फॉर्म काफ़ी पूछे जाते हैं दोस्तों। पीपीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? Public private provident fund, public provident fund. ठीक है, क्या हो जाएगा? Public provident fund. चलिए अगला कह रहा है क्वेश्चन, संसद सदस्य राधेश्याम विश्वास किस राज्य से हैं? तो ये किस राज्य से हैं आप बताएंगे? ये असम से हैं। अगला, गोवा का लोक नृत्य क्या है? गोवा का लोक नृत्य क्या है? तो बताएंगे मांडो गोवा का है। ठीक है, मांडो। अगला है भारत के संविधान की किस अनुसूची के अंतर्गत राज्यों के नाम और संघ भारत के कह रहा भारत के संविधान की किस अनुसूची के अंतर्गत राज्यों के नाम और उनका प्रादेशिक अधिकार क्षेत्र आता है? तो आप बताएंगे कौन सा हो जाएगा? तेईस का जो है आपका आंसर क्या हो जाएगा? तो तेईस में हो जाएगा चौथा, प्रथम। ठीक है, अगला कह रहा है कांच, साबुन और कागज, कांच, साबुन और कागज उद्योग में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा? Sodium carbonate. किसका क्या जाता है? Sodium carbonate. अगला देखेंगे हमारे लोगों का पच्चीस नंबर क्या कह रहा है, हम्पी में स्मारक चिन्हों का समूह विश्व विरासत स्थल किस राज्य में स्थित है? हम्पी, तो बताएंगे हम्पी कहाँ है? वैसे भी कर्नाटक में है। कहाँ है हम्पी? कर्नाटक। अगला है निम्न में से क्या संघ शासित प्रदेश नहीं है? निम्न में से क्या संघ शासित प्रदेश नहीं है? तो ये त्रिपुरा। अगला, अगला कह रहा है मैग्नीशियम हाइड्रो हाइड्रोक्साइड के लिए रासायनिक सूत्र क्या है? तो बताएंगे क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा एम जी ओ एच का होल ट्वाइस, बी ऑप्शन हो जाएगा। आगे कह रहा है बर्फ का अपवर्तनांक सूचकांक क्या है? बर्फ का, तो बर्फ का जो होता है अपवर्तनांक सूचकांक वन पॉइंट थ्री वन होता है, वन पॉइंट थ्री वन। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है भारत का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है? सभी को मालूम होगा ये भारत का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है, तो आप बताएंगे क्या हो जाएगा, भारत का राष्ट्रीय वृक्ष क्या हो जाएगा? वट वृक्ष। ठीक है, वट वृक्ष। अगला तीस नंबर दिया है श्री फिरोज शाह मेहता ने कौन सा समाचार पत्र प्रारंभ किया गया? श्री फिरोज शाह मेहता ने कौन सा समाचार पत्र प्रारंभ किया गया? आपका आंसर क्या आएगा तीस का बॉम्बे कॉनिकल, बॉम्बे क्रॉनिकल, ठीक है, बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला इकतीस नंबर देखेंगे, कह रहा भारत का मार्टिन लूथर किसे कहा जाता है? बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है, मार्टिन लूथर किसे कहा जाता है भारत का? तो यहाँ बताएंगे दयानंद सरस्वती को कहा जाता है। भारत का मार्टिन लूथर दयानंद सरस्वती को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन कह रहा प्रकाश किरण के रंगीन घटक के बैंड को इसकी डैश डैश कहते हैं। क्या कहते हैं? स्पेक्ट्रम कहते हैं। क्या कहते हैं? स्पेक्ट्रम। अगला, विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन ई का जो रासायनिक नाम है बताएंगे टोकोफेरॉल। विटामिन ई का रासायनिक नाम टोकोफेरॉल है। चलिएगा अगला देखेंगे, किस राज्य में भोरमदेव मंदिर स्थित है? किस राज्य में भोरमदेव मंदिर स्थित है? भोरमदेव मंदिर जो है छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। कहाँ स्थित है? छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। आगे देखेंगे साथियों, अगला क्वेश्चन क्वेश्चन है हमारे लोगों का, ये हो गया भोरमदेव मंदिर कहाँ है? तो छत्तीसगढ़ में है। देखेंगे पैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। पैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है ओदंतपुरी विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? ओदंतपुरी विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? तो आपका आंसर आएगा ओदंतपुरी कहाँ है? बिहार में है। कहाँ है? बिहार में। आगे देखेंगे, जापान की राजधानी क्या है? जापान की राजधानी क्या है? तो आप बताएंगे बीजिंग तो कहाँ की होती है? चीन की। जापान की क्या हो जाएगा बताइएगा? टोक्यो। क्या हो जाएगा? टोक्यो जापान की है। अगला कह रहा है मकड़ी के अध्ययन को क्या कहा जाता है? मकड़ी के अध्ययन को क्या कहा जाता है? बताएंगे मकड़ी के अध्ययन को क्या कहा जाता है। आंसर आ जाएगा आर्कनोलॉजी। आर्कनोलॉजी। आपका उनतालीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, यूनाइटेड किंगडम की मुद्रा का क्या नाम है? यूनाइटेड किंगडम की मुद्रा का, मुद्रा और राजधानी जरूर आती हैं, तो आप लोग मुद्रा और राजधानी को बहुत अच्छे से तैयार कर लें। यूनाइटेड किंगडम की, तो आप बताएंगे क्या हो जाएगा? पाउंड स्टार्लिंग। डी ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा। अगला है, रेत से बने स्थान और समुद्र के भीतर जमीन की पट्टी द्वारा समुद्र से अलग हुए क्षारीय पानी की झील को क्या कहते हैं? इसे क्या कहते हैं? इन्हें हम जानते हैं लैगून कहते हैं, लैगून झील। अगला क्वेश्चन है इकतालीस नंबर, कह रहा है कुत्ते में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? कुत्तों में जो है गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो बताएंगे कुत्तों में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? उनतालीस जोड़ी। और मनुष्यों में कितनी होती है? तो छियालीस होते हैं। जोड़ी में पूछे तो तेईस और गुणसूत्र कितने होते हैं? छियालीस होते हैं। ठीक है, चलिएगा अगला देखेंगे हम लोग, कह रहा है निम्न में से किस ग्रह को युद्ध का रोमन देवता कहा जाता है? किस ग्रह को युद्ध का रोमन देवता कहते हैं? तो आपका आंसर क्या आ जाएगा?
मंगल। ठीक है, क्या हो जाएगा? मंगल। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, संविधान सभा की कार्यकारिणी क्रम समिति के अध्यक्ष कौन थे? कार्यकारिणी अध्यक्ष कौन थे? तो बताएंगे K S Munshi, K M Munshi, K M Munshi. अगला दिया है, रूपकुंड झील किस राज्य में स्थित है? तो रूपकुंड झील जो है किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है। रूपकुंड झील उत्तराखंड में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग पैंतालीस नंबर। पैंतालीस नंबर कह रहा है, खेल कूद के I T I T T F का पूर्ण रूप क्या होता है? I T T F का पूर्ण रूप क्या होता है? ये हो जाएगा पहला सही हो जाएगा इसका, ठीक है, पैंतालीस का इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन, अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ। ठीक है, चलिए तो ये हो जाएगा आपका ए ऑप्शन सही। अगला है छियालीस नंबर कह रहा है, मध्य प्रदेश में निम्न में से कौन सा बाघ अभ्यारण्य स्थित है? मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में कौन सा स्थित है? पन्ना जो है मध्य प्रदेश में है, पन्ना हो गया। ठीक है, और आपसे पूछ लिया जाए बांदीपुर कहाँ है तो कर्नाटक में है, मानस कहाँ है असम में है, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है तो बताएंगे कर्नाटक में है। ठीक है, बांदीपुर और नागरहोल कहाँ है? कर्नाटक में है। चलिएगा सैंतालीस नंबर देखेंगे, पृथ्वी का बड़ा तटस्थ उपग्रह कौन सा है? पृथ्वी का बड़ा तटस्थ उपग्रह कौन सा है? तो आपका आंसर क्या आएगा इसमें सैंतालीस में बताएंगे चंद्र, डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला देखेंगे अड़तालीस नंबर कह रहा है, भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के वार्लिंग कोच वर्तमान में कौन है? वार्लिंग, वार्लिंग कोच कौन से? वार्लिंग, तो बताएंगे अड़तालीस का क्या हो जाएगा? भरत अरुण। अगला है, उतनी समय का करंट का है ये, तो अपने हिसाब से अब वर्तमान में देख लेना चेंज हुए हो तो। अगला, दिहांग दिबांग जैव मंडल कहाँ स्थित है? दिहांग दिबांग जैव मंडल कहाँ स्थित है? तो आप बताएंगे उनतालीस का क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। क्या हो जाएगा? दिहांग दिबांग जैव मंडल कहाँ स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन, अंतिम क्वेश्चन जो है, आठवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? तो आप बताएंगे आठवीं पंचवर्षीय की उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे थी। क्या थी? उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ पंचानवे। आप लोग आप लोग कमेंट करके बताएं पहली पंचवर्षीय का समय क्या था। चलिए दोस्तों, तो ये रहे हमारे लोगों के पचास क्वेश्चन। आप लोगों ने अच्छे से इनको देखा होगा और फिर कहेंगे जो साथी हमारी पांच जो क्लासें हमने पहले कराई है प्रीवियस ईयर की, उनको जाके ज़रूर देख लें, ताकि आप लोग, हम इकतालीस सेट कराने वाले हैं तो करीब करीब पचास है एक में, तो देखेंगे आपकी दो हज़ार के ऊपर हमारे क्वेश्चन हो जाएंगे। ठीक है, तो आप लोगों का अच्छा खासा रिवीजन हो जाएगा और प्रीवियस में किस टाइप के क्वेश्चन बने हैं इसकी जानकारी हो जाएगी। तो दोस्तों आज हम लोग इतना ही रखते हैं। जो लोग हमारी वीडियो को पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। तो वीडियो को अंतिम तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।